Tiger 3 को लेकर लोगों का मिक्स रिव्यू या थॉट का रीजन क्या है? पहले कोई तो बता रहा था ये अच्छी है, कोई कह रहा था कि ये बुरी है, फिर कोई तो ये भी कह रहा है कि भाई ये बहुत ही ज्यादा अच्छी है। अब उन लोगों को लेकर हम बात नहीं करेंगे क्योंकि हम सबको पता है कि वो लोग अपने फैन होने का फर्ज अदा कर रहे हैं। अब देखो, मूवी उतनी भी बुरी अच्छी नहीं है कि इसको अच्छा बोलना गलत होगा। हाँ, किसी किसी जगह पर ये लोगों के एक्सपेक्टेशन को मैच नहीं कर पाता, अपने खुद के बलबूते पे ये खरा नहीं उतर पाता, जिसके लिए हम इसे एक ब्लॉकबस्टर हिट तो नहीं कह सकते, बिल्कुल नहीं कहेंगे। बात को समझो, Tiger 3 कोई ऐसी वैसी मूवी नहीं है, ये एक बिगेस्ट यूनिवर्स का पार्ट है जिसका आइडिया ऑब्वियसली दो पार्ट बनाने के बाद आया इनके क्रिएटर को। अब ये सब मजाक छोड़ के सिंपल शब्दों में ये कोई स्टैंड अलोन मूवी नहीं है कि एक नया स्टैंड अलोन कैरेक्टर उसके परफॉर्मेंस एंड स्टोरी के बेस पे हम इसे अच्छा बोल दे, बल्कि पिक्चर एक यूनिवर्स का पार्ट होने के बावजूद किसी भी तरीके से अपने स्टोरी के साथ ये जस्टिस नहीं कर पाता। बट क्यों? नंबर वन, प्लॉट। एक यूनिवर्स का शुरुआत कैसे होता है पहले ये समझ लो। अलग-अलग जगह या कैरेक्टर के लाइफ में छोटे-छोटे बटरफ्लाई इफेक्ट्स जो आगे जाकर एक मैसिव टॉर्नेडो का रूप लेते हैं, जो उन कैरेक्टर को इन फ्यूचर साथ लाते हैं या उन सिचुएशनल इवेंट को आपस में जोड़ते हैं, जिससे हमें एक ही स्टोरी लाइन के अंदर कई इंडिविजुअल कैरेक्टर का स्टोरी साथ में देखने मिलता है। अब इन अलग-अलग कैरेक्टर का अलग-अलग रोल होता है अपने स्टोरी में, इनके डिसीजन आगे के इवेंट्स को लाइट अप करते हैं एंड एक दूसरे के साथ अलग-अलग तरीके से कनेक्ट भी करते हैं। लेकिन Tiger 3 के इवेंट्स किसी भी तरीके से SPY Universe के कहानी को आगे नहीं बढ़ाता, ये जस्ट टाइगर को जिंदा रखती है ताकि आप नए कैरेक्टर के भीड़ में इसे भूल ना जाए। जिन लोगों ने मूवी देखा है उनको स्टोरी पता ही होगा, आपने कौन सा ऐसा नया चीज एक्सपीरियंस किया जो आपको इन फ्यूचर के लिए जरूरी लगता है, या मूवी में कौन सा इवेंट SPY Universe के लिए इंपॉर्टेंट है कि आपको याद रखना पड़ेगा। ऐसी कोई भी चीज नहीं मिलेगा आपको। ये जस्ट एक स्टैंड अलोन मूवी है जो अपने हीरो विलन को लेकर मस्त है, फ्यूचर का कोई चिंता नहीं। आप इसे खाली salman khan के मूवी के हिसाब से देखो तो मजा आएगा, बस इतना ही। इससे आगे ये मूवी कुछ भी वाव फैक्टर डिलीवरी नहीं करता। नंबर टू, मूवी का मेन सीन। कुछ कुछ इवेंट थे मूवी के अंदर जिसके ऊपर क्रिएटर का या मेकर्स का मेन फोकस था एंड लोगों का भी, जैसे कि shah rukh khan का एंट्री। मोस्ट एंटिसिपेटिंग मोमेंट था ये, जिसके लिए लोग वेट कर रहे थे। लेकिन जब ये मोमेंट एक्चुअल में हुआ तब ऐसा लगा कि आखिर ये क्यों हुआ, ना ही होता तो बेहतर होता। मैं इस सीन को दोबारा से देखना पसंद ही नहीं करूंगा, ना ही प्रोफेशनली ना ही टाइम पास के लिए। भाई किसी भी तरीके से पैशनेटली बनाया ही नहीं गया इसको, किसी भी तरीके से इसके अंदर कोई एफर्ट देखने नहीं मिलता जिससे आप इसकी परवाह करो। और स्टोरी में ये सीन कुछ काम का भी नहीं लगता, पूरे सीन को फोर्सफुली घुसाया गया है मूवी के अंदर। क्या जरूरत था पठान को लटकते हुए आके टाइगर को बचाने का, इससे अच्छा था टाइगर वहां से कूद जाता। वैसे भी salman khan को गोली कहां लगता है, लाखों गोलियां चली है मूवी के अंदर, लेकिन एक का औकात हो टाइगर के बाहू चीर के निकलने का, तो यहाँ पर भी ऐसा ही दिखा देते। हो सकता था भाई, कोई जरूरत नहीं था पठान को लाने का। एंड लाए तो लाए, उसको ऐसे प्रेजेंट करेंगे आप। हाय रामा, इनके एक दूसरे के मूवी में ऐसे ही एक दूसरे को बचाते फिरेंगे। लेकिन हाँ, पठान मूवी में salman khan का एंट्री वाज नीडेड, वहां पर सिचुएशन के हिसाब से ये जरूरी था, एंड उसे बेहतरीन तरीके से कोरियोग्राफ भी किया गया था। ट्रेन के अंदर पूरा फाइट सीक्वेंस एक अलग माहौल सेट कर देता है, लेकिन Tiger 3 मूवी में ये सीन एक बोरियत से बढ़कर कुछ नहीं। नंबर 3, टावल फाइट। लड़कों का मेन फोकस था इस सीन पे, कोई कुछ भी कह लो, इस फाइट के लिए माहौल अच्छा बना था, इसका आइडिया अच्छा था, कोरियोग्राफी वाज गुड, लेकिन ऐसा लगा कि आपने जल्दी जल्दी में इसको निपटा दिया, मजा नहीं आया हो। कुछ कुछ हॉलीवुड के कैट फाइट देखने में मजा आता है, ऐसा क्यों पता है? उनके फाइट सीन में ना एक पैटर्न होता है, एक फ्लो, कहाँ स्पीड बढ़ाना है कहाँ स्पीड घटाना है, परफेक्टली बैलेंस कह सकते हो। अपने हर एक फ्रेम को वो यूज करना जानते हैं, कहाँ पर लॉन्ग टेक रखना होगा, कहाँ पर कट लगाना होगा, ये वेल प्लान्ड होता है। And this thing was missing in this movie. इसे और रोमांचक बनाया जा सकता था अगर फाइट के बीच में मेन जगह पर कट लगाते एंड एडिटिंग ठीक से किया जाता तो। एंड आखिर में सेम वही पाकिस्तान इंडिया की कहानी कब तक चलेगा? और भाई पाकिस्तान का दामाद है टाइगर, वहां से लोन नहीं लिया कि टाइगर के हर एक मूवी में पाकिस्तान को डालना ही होगा। एक टाइम के बाद ना इंसान बोर हो जाता है, बात को समझो। एंड यही वो रीजन है जिसके लिए मूवी को जस्टिस नहीं मिलता, एक प्रॉपर एंडिंग नहीं मिलता, एक एवरेज के बाउंड्री के अंदर ये घूमता रहता है। लेकिन अभी आपका क्या सोचना है इसको लेकर, ये मुझे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करते हुए जाना, एम करते हैं 5 लाइक का, बस 5 लाइक कर देना। बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तो टाटा बाय।